हस्तमेतुन खराब नहीं है इसके बारे में आपसे बातचीत करने वाला हूं मैंने पर पहले वीडियो डाला था हस्तमेतुन के बारे में उसमें काफी लोगों की कॉमेंट्स आये काफी घरत्से में उसके बारे में हैं इसलिए कॉमेंट्स बें आ गए कोई अच्छा बोल रहा है अब मैं बोल रहा हूं कि हस्तमेतुन खराब नहीं और क्यों खराब नहीं हो तो आये आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्यार में मनोविकार सेक्स रोक सम्मोह सब्सक्राइब करते हैं इसलिए और लोग अपना इसलिए और लोग अपना इलाज कर लेते हैं यहां भी आके लोग इसलिए तो आई बताता हूं कि वह था खराब क्यों नहीं है है देको होता कि हमारे पुरान वेद में आयुरेदा अहीं को हास्त में खराब है कि वीडियन पखेजाए संब ना पड़ता है वोड्य में किवह अपने इम को भी आरुजा पूरा गलत है ऐसा कुछ भी नहीं वीरिय संभालने की चीज नहीं है कि हम बाड़ी में संभाल के रखेंगे उसका इस्तेमाल करेंगे उससे कोई इनर्जी मिलती नहीं है वो वेस्ट प्रॉडक्ट है एक दो बार कामें आएगा तीन बार कामें आएगा सीमेन इग्जामिनेशन मतलब धातू का जब अब टेस्ट करते हैं धातू की टेस्ट होती है तो उसमें जब वीर्य वीर्य में वीर्य जन्तू जो रहते हैं मतलब स्पर्म तो उसका काउंट रहता है 60 to 120 मिलियन पर सीची जरव साथ दशलक्ष से लेके 120 दशन लक्ष तक स्पर्म काउंट रहता है एक मेल में मतलब हर एक स्पर्म काम में आता है तो एक मेल में इतने बच्चे तैयर हो सकते हैмえば लेकिए एक सुभी दश्य लक्षा तक इतने बच्चे तैयर से उसमें काम कुछ आई एक ही क्यों एक ही काम में आता है वो जो अंड़ पीज रहता है फीमेल का स्री बीच उसके साथ है और उससे साथ में मिलने के बाद में बच्चा पैदा होता है बागी तो काम में आती नही है लोग में यह लग है कि नहीं इनी वीरया नाश जिए ना मिलनाश कुछ यह अंधार नाश कुछ कि च्मब ब्रह्मचारी लोग नंख़ते है वह जयादा साल जीते है आहिसा कोई साल जीरी वह इसावि कुछ नहीं वो गंमानी की चीजय वेस्त है फो है जही पिरंस करते हैं लोग तो सेक्स करते हैं संब॥ उठके खड़ी हो जाती है तो वीरे कहां जाता है बात्रूम में वहां से कहां जाता है नाले में मतलब शादी के बाद में भी जब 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 सेक्स आदमी करता है तो उसका वीरे का क्या होता है वीरे लॉस ही होता है शादी के बाद में भी अंदर रहता नहीं ह वो ना कोई आदमी के पेट में है ना कोई लेडी के पेट में जमा हो जाता है वो तो नाशिय होता है उसका वो तो बाहर गिर नहीं है फिर सवाल क्या आता है यदि सेक्स औरत के साथ में करना वो यदि राइट है उसमें भी विर्य जा रहा है तो उसमें कोई प्राब्लिम नहीं है, तो अवरत के साथ में सेक्स करो, योनी में लिंक का खरशन करो, और अंदर वीरिय डालो, एक वो हो सकता है, जिसको बोलते हम संभोग, और नहीं, तो योनी के बदले हाथ जो है मुठी, तो उसका जो है योनी जैसा छेत त्यार करो, और लिंक के उपर खरशो, यह दि कर देता है, तो यह वीरिय जो है, वो दोनों में भी गिरने वाला है, इसमें क्या है, इसमें योनी जो है, जो हाथ से किवी है, वो ही लेंगी, और जब स्री के साथ में करता है, तो योनी में लिंक उपर नीचे हो जाता है, दोनों में भी लि तो एक विर्यकाव बुन वो असी खून के बुन के बडाबर का है काने लिखा हुआ हुआ अई उपलियू कोई नहीं है एक problem है जब किसी को वो obsession हो चुका है या compulsion है उसके बारे में कि नहीं वो करना ही पड़ता है उसको मजा नहीं आ रहे है उसमें enjoy नहीं कर रहा है और तभी भी उसको करना ही पड़ता है कि वो obsessive compulsive disorder जैसा हो गया हो तब ही और वहस्का इलाज करना अब गजाएंगा कि उसका इलाज है उसका इलाज हस्ट में नहीं है बाकि कितना भी है तभी प्राब्लीम नहीं मेरे पास में कितने सारे लोग आते रहते जो बोलता है कि हमारी उमर पचास-pच्पन साल के हो गई क्या होता है कि हमारे कल्चर में ऐसा है कि एक बार लेड़ी की महावारी बंद होगी तो उसकी इच्छा ने रहती है बोई है आप अपस में जन्जंट करना जगड़ा करना या वो तैयार नहीं तबी भी उसको मनवाना या फिर प्राबल्लेम तैयार करना जगड़ा करना इससे अच्छा principal है कि कुछ कुछ लोगों को ऐसा होता है कि हस्ता में तुन कर सकते हैं कि उसकी जो पत्नी है वो उसको गरबधाराना हो चुकी है तो उसको प्रेग्नसी में वो सेक्स करने के लिए डॉक्टर निमाना किया होंगा तो उस समय कर नहीं सकता है या उसको बिमारी है तो नहीं कर सकता है या कहीं बाहर गाओ गई है तो नहीं कर सकता है या एमसी महावारी मासिक धर्माया हुआ है तो नहीं कर सकता है तो इसे काफी सारे टाइमिंग्स रहते कि जो उससे में सेक्स होता नहीं उससे में भी शादी के बाद में लोग हस्ता मे कर दिए और लड़कियों ने भी हस्त में तुन करना कोई गलत नहीं है वो भी उनका जो रहता है यह नी लिंग उसको स्टिमुलेट करके लड़कियां महल आया हस्त में तुन करते वह नॉर्मल उसमें कोई प्राब्लम है नहीं है तो यह गलत फेम निकाल दो यह कितने सारे लोग मुझे इसमें बताते रहे हैं तो मैं बोलत आप बताओ इसको क्या साइंटिफिक बेसिस है कि हस्त में तुन बु सब्सक्राइब करने की इच्छा कम हो जाएंगे और लोग अच्छा जीवन जी सकेंगे आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो थैंक्यू बेरी मच प्राइब करो साइंटियो जी हTMा जी रिए रफना है कि का बे WIN शेचरे और जीपिए tutte ब्हुत भरफना है की आपको जओूर इसक बेर्णतनि जीवन धर शे ठाबसे करो